और विल्कम बैक टो यूट्यूब चैनल आश्य टॉक्स आज की इस वीडियो में मैं आपको वर्चूसा कंपेनी की तरफ से डिलॉइट कंपेनी की तरफ से एंड पैलेट्रो सोलेशन कंपेनी की तरफ से बहुत एची हाइरिंग पॉर्चिस के बारे में बताने वाला हूं ज क्या आप चैनल पे देख सकते हो बहुत सारी आपकेंपस ड्राइव पॉर्चिस है उन सभी पॉर्चिस में भी आप सभी अपलाई कर सकते हो एड टेलिग्रम चैनल जॉइन कर सकते हो अगर आपको रेगुलरली जॉब अपडेट्स चाहिए तो ओके अब पहली जॉब रोल पॉर्चिस आपको वर्चुसा कंपनी के दरफ से देखने मिल जाती है जहां पर आप देख सकते हो निूरल हैक सेजन सीग्स ओके सो गई यहां पर आप देख सकते हो वर्चुसा क्यूरेड़ इंटरनेशनल हैके तॉन स्प्रेड अक्रोस इंडिया नेपाल शिलंका और में एम्टेक मस्यानम से कंडिट्स अप्लाइ कर सकते हैं अल ब्रांचेस ठीक है सभी अप्लाइक सकते हैं यहां पर आपका इंट्रेस्ट जो है प्रोग्रामिंग का वह पताच चलेंगा आपको पॉर्चिमिल जाती है कंपीट करने की ऑल इंडिया ऑल वर्ल्वाइट कंट ठोण जाती हैं इंटरैंटी पोफिंग जाती हैं इंटरेस्ट पोवर्चिमिल जाती है और एक्साइटिंग जतने के चांसेश आपको मिल जाती है लिगसानी का 10 मार्च चाहिए आपके फुल टाइम कोर्स में 50 पर्सेंटिस का क्राइटीरिया है बी में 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 से एंटेंटेंट्स अप्लाई कर जकते हैं 2023 बैट्स ओके इनी ब्रांच जिसके अप्लाई कर देना है रिजिस्ट्रेशन फॉर्ट अगस से स्टार्ट हो चुका है 21 अगस इसकी लास डेट QA and DevOps Analyst का यहाँ पर आपको जॉब रोल देखने मिल जाता है है घ्रवाद ते लंगारा लोकेशन देखने मिल जाती है जॉब आपको टाइमिक 11-8 पम का देखने मिल जाता है लोकेशन यहाँ पर आपको हैदराबाद मेंचन है बी बीटेक, M.C.A. अप्लाई कर सकते हैं य लास्ट अपोर्षी यहाँ जाती है पलेटरो सोलुशन की तरफ से जो की जावा डेवलपर के लिए हाइरिन कर रहे है जहाँ पर बी बीटेक कैंडिट्स अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने CS, IS या EC ब्रांच से कंप्लीट किया है बी बीटेक तो 2021 और 2022 पासट बैच के लि सारी की बात कर ली जाए 5LPA और 6.5LPA तक आपको सारी पैकेज देखने मिल जाता है वर्क लोकीशन आपको पैंगलोड देखने मिल जाती है और आपको सेलेक्शन की बात कर ली जाए सबसे पहला assessment टेस्ट होने वाला है उसके बाद technical round, managerial round and HR round आपका होने बाला है यहाँ प आपको सब्सक्राइब पसंद आयो, informative लगाओ तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंज के साथ भी शेर कर देना, thank you for watching this YouTube वीडियो till the end